दोस्तों, ये एक चुड़ैल की सच्ची कहानी है। दो भाई एक गांव में रहा करते थे, जो मछली पकड़ने के लिए हमेशा अपने घर से दूर जाया करते थे और मछली खासकर रातों में बहुत जल्दी पकड़ ली जाती है। दो भाई हाथों में भाला लिए मछली पकड़ने के लिए जाते हैं और उनके साथ ये जो खौफनाक घटना घटती है चुड़ैल की, वो आपके दिल को झकझोर देगी। दोस्तों, भूत, प्रेत और पिशाच एक काफी ऐसी खौफनाक घटनाएं हैं जिनके साथ ये घटनाएं घटती है वो इसे सच मानते हैं और जिनके साथ ये घटनाएं नहीं घटती है वो इन्हें मिथ्या मानते हैं। अभी तक कोई ठोस सबूत इनका नहीं मिला है, पर जो भी इसे मानते हैं और जिन्होंने भी इसे देखा है, उन्होंने देखने का जिसने उन्होंने दावा किया है वो इसे सच बताते हैं और जिन्होंने अभी तक इसे नहीं देखा इसे मिथ्या मानते हैं, इसे एक दंत कथा मानते हैं। आपको ये कहानी कितनी अच्छी लगेगी वो तो कहानी के अंत में ही पता चलेगी कि कहानी कितनी सच्ची थी और कितनी झूठी। मित्रों, दो भाई एक गांव में रहा करते थे और वो मछली पकड़ने के लिए गांव से दूर पोखर में जाया करते थे। पोखर गांव से काफी दूर एक खेत के पास था और छोटी सी पगडंडी से वहां पहुंचा जाता था। तो दो भाई रात के समय में मछली पकड़ने के लिए निकलते हैं। बड़ा मोनू है और छोटा सोनू है। मोनू आगे आगे चल रहा था और सोनू पीछे पीछे उसके साथ चल रहा था। हाथ में भाला लिए दोनों भाई जल्दी जल्दी तालाब की तरफ चल रहे थे, एक पोखर की तरफ जा रहे थे ताकि वहां पोखर के किनारे जो मछली आराम कर रही हो उसे अपने भाला से मार सके। दोनों जब घर से काफी दूर चले गए तो जो छोटा भाई है उसने देखा, सोनू ने, कि एक पेड़ के पास एक सफेद लिबास में एक औरत खड़ी है। तो सोनू काफी घबरा गया। उसने मोनू से कहा कि मोनू देखो वहां पर कोई खड़ा है। मोनू ने कहा तुम चिंता मत करो, मैं देखता हूं वहां कौन है और हमने उसका कुछ नहीं बिगाड़ा है तो वह हमारे साथ कुछ ऐसा नहीं करेगी, तुम मेरे पीछे ही रहना। ऐसा कर कर दोनों भाई चल दिए। वह एकदम पेड़ के जस्ट साइड में खड़ी थी। जब सोनू और मोनू वहां पहुंचे तो मोनू ने दूर से ही आवाज लगाई, कौन है? पर सामने से कोई आवाज नहीं आई। झिंगुरों की आवाज थी, काफी डरावनी और खौफनाक लग रही थी, लेकिन सब खामोश हो गए। जब उसने फिर पूछा कौन हो, तो वहां से कोई आवाज नहीं आई।
अब थोड़ा सा डर मोनू को भी लगने लगा और सोनू तो पहले से ही काफी घबराया हुआ था। दोनों भाई एकदम सकपका गए। फिर मोनू ने हिम्मत करके कहा कि मैंने तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ा है, अगर तुम कोई भूली भटकी औरत हो या भूली भटकी कहीं से भूल गई हो घर, तो मैं तुम्हें पता बता सकता हूं, अगर तुम चाहो तो। मैंने तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ा है, इसलिए तुम मेरा कुछ मत बिगाड़ना। और ऐसा कहकर मोनू सोनू को लेकर आगे की तरफ चल दिया। मोनू और सोनू चुपचाप आगे चलते रहे। दोनों में से किसी की हिम्मत नहीं हुई कि पीछे पलट कर देखे कि वो औरत वहीं खड़ी है या पीछे गायब हो गई। दोनों चुपचाप चलते रहे। काफी दूर जाने के बाद मोनू ने सोनू से कहा कि तुम चिंता मत करो, अब मैं देखता हूं कि वो औरत कहाँ है। जैसे ही मोनू पीछे पलटता है तो देखता क्या है कि वह औरत उससे सिर्फ दस कदम पीछे खड़ी है। अब मोनू की हिम्मत जवाब दे गई। वह काफी भयभीत हो गया, डर गया। उसने फिर आवाज लगाई, मैंने तुमसे पहले ही कहा कि मैंने आपका कुछ नहीं बिगाड़ा है, मेरे से आपकी अगर कोई गलती हुई हो, दुश्मनी हो, तो आप हमें माफ करें। मैं यहाँ हर दिन मछली पकड़ने आया करता हूँ, भूल बस आपको अगर कहीं से कुछ मुझसे नुकसान हुआ हो तो उसके लिए मैं क्षमा मांगता हूँ, मुझे माफ कर दो, मुझसे गलती हो गई, हम अब दोबारा यहाँ नहीं आएंगे। लेकिन वो औरत कुछ नहीं बोली और चुपचाप वहां खड़ी रही, देखते रही उसको। अब मोनू सोनू काफी घबरा गए। कुछ खौफनाक और डरावनी आवाजें अगल बगल से आ रही थी, जो झिंगुरों की आवाजें थी, कुछ डरावने कीड़े मकोड़े की आवाजें थी, कहीं से उल्लू की आवाजें आ रही थी और भयभीत लग रहा था। मोनू को लग रहा था कि अब प्राण निकल जाएंगे, तब प्राण निकल जाएंगे, करे क्या, कहाँ भागे, किस तरफ जाए, क्योंकि न तो अगल बगल में कोई था और रात का सन्नाटा काफी डरावना लग रहा था। और वो औरत एकदम सामने खड़ी थी, उसके बाल खुले हुए थे, अंधेरे में कुछ दिख नहीं रहा था, सिर्फ सफेद लिबास ही उसके नजर आ रहे थे। अब मोनू ने सोनू का हाथ पकड़ा और एक तरफ दौड़ने लगा दी। दौड़ते दौड़ते मोनू पोखर के पास जाकर गिर गया औंधे मुंह और बेहोश सा हो गया। सांसें उखड़ने लगी, दोनों भाई बेहोश हो गए। सुबह हुई, आंखें खुली, बहुत सारे लोग वहां पर पहुंच गए थे जो देख रहे थे कि दोनों भाई बेहोश पड़े हैं, भाला कहीं छूट गया था, दोनों भाई बेहोश पड़े थे। जब होश में आए तो सारी घटना मोनू और सोनू ने लोगों को बताई। लोगों ने मोनू और सोनू को समझाया कि तुम इतनी रात को यहाँ मत आया करो, क्योंकि हो सकता है कोई चुड़ैल या कोई भूत पिचास डाकिन प्रेतनी तुम्हारे पीछे पड़ जाए और तुम्हें उससे कुछ नुकसान हो जाए, तो तुम यहाँ नहीं आओगे।
सोनू ने यह कहानी हमें सुनाई क्योंकि हम उनसे कुछ दिन पहले मिले थे एक सफर में, तो उन्होंने ये कहानी मुझे बताई थी। जो कहानी मुझे लगी कि मैं आपको बताऊं। कहानी कितनी सच्ची होगी कितनी झूठी ये तो मैं कह नहीं सकता, क्योंकि मैं उनके अंदर समा कर देख नहीं सकता। मैंने सिर्फ उनसे कहानी सुनी और मैंने आपको एक कहानी सुनी। अगर आपको कहानी अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, समझ में आई हो, तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने मित्रों के साथ, ताकि और लोग इस कहानी का मजा उठा सके और मेरा चैनल आपको और नई कहानी सुना सके। तब तक के लिए हमें आज्ञा दें।